मेरा यह बुरा सपना अचानक एक झटके के साथ शुरू हुआ था। मेरे शरीर से हड्डियाँ तोड़ा देने वाला दर्द उठ रहा था। मैंने हिलने की कोशिश की, लेकिन मेरे हाथ पैर कसकर बंधे हुए थे और मैं अपने नीचे पत्थर के फर्श की ठंडी, खुरदरी सतह महसूस कर सकता था। जैसे ही मेरी नज़र साफ हुई, मुझे एहसास हुआ कि मैं एक कम रोशनी वाले कमरे में था, दीवारों पर मोमबत्तियाँ लगी हुई थीं। जैसे ही मुझे अपनी स्थिति की गंभीरता का एहसास हुआ, मेरे भीतर दहशत फैल गई, मेरा अपहरण कर लिया गया था। जब मैं अपनी बाधाओं के विरुद्ध संघर्ष कर रहा था, तो मेरा दिल जोरों से धड़क रहा था, लेकिन मेरी कलाइयों और टखनों को बांधने वाली रस्सियाँ मजबूती से टिकी हुई थीं। जैसे ही मैंने अपने चारों ओर भयानक दृश्य देखा, मेरे सीने पर डर बैठ गया। दीवारों को परेशान करने वाले प्रतीकों और खुदे हुए पेंटाग्राम से सजाया गया था और हवा अगरबत्ती की तीखी गंध से भारी थी। तभी मैंने उन्हें देखा, हुड पहने हुए, उनके चेहरे काले कपड़ों से ढके हुए, मेरे चारों ओर एक घेरे में खड़े थे। उनकी आँखें एक भयानक रोशनी से चमक रही थी और वे ऐसी भाषा में मंत्रों का जाप कर रहे थे जिसे मैं समझ नहीं पा रहा था। यह एक ऐसी भाषा थी जो मेरी आत्मा में घुसती और मुझे भय से भरते हुए प्रतीत हो रही थी। मैंने स्थिति को समझने की कोशिश की, लेकिन यह एहसास ज्वार की लहर की तरह मुझ पर टूट पड़ा। मुझे शैतान के पुजारियों ने अगवाह कर लिया था और उनका मकसद मेरी बलि चढ़ाना था। जब मैंने उन्हें खंजर उठाते हुए देखा तो डर ने मुझे घेर लिया। उसका खंजर मंद रोशनी में चमक रहा था। उन्होंने और जोर से मंत्र पढ़े, उनकी आवाजें मेरे कानों को चीर रही थीं। यह साफ था कि मुझे यहीं मरना था। किसी विकृत, अपवित्र अनुष्ठान के नाम पर मेरा खून बहाया गया। जब मैंने बचने के किसी भी साधन की तलाश में कमरे की तलाशी ली तो मुझे निराशा हाथ लगी। जब ऐसा लगा कि आशा खत्म हो गई है तो मैंने कक्ष की दीवार में एक ढीला पत्थर देखा। शक्ति और इच्छा शक्ति की हर मात्रा को जोड़ते हुए मैं अपने बंधे हुए शरीर को उसके करीब लाने में कामयाब रहा। कांपती उंगलियों से मैंने पत्थर को बाहर निकालने का प्रयास किया। जैसे ही रस्सी के खुरदरे किनारे मेरी त्वचा में घुसे, मेरी कलाइयों में दर्द होने लगा, लेकिन मैंने अपने दांत पीस लिए और अपने शरीर को पत्थर की तरफ खींचता रहा। पुजारी अपने अनुष्ठान में इतने खो गए थे कि उन्होंने मेरे संघर्ष पर ध्यान ही नहीं दिया। अंततः पत्थर दीवार से निकल गया, जिससे दीवार में एक छोटा सा छेद दिखाई दिया। मेरे लिए बस इतना ही काफी था कि मैं अपना हाथ अंदर डालूं और चाकू की ठंडी धात्विक धार को पकड़ लूँ जो भीतर छिपी हुई थी।
उधर उन लोगों ने अपना जाप जारी रखा। उनकी आवाजें और अधिक तेज होती गईं। हाथ में चाकू लेकर मैंने उन रस्सियों को काटा जो मुझे असहनीय पीड़ा दे रही थीं। जैसे जैसे मैं आजादी के करीब पहुंच रहा था, मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। जैसे ही आखिरी रस्सी गिरी, मैं अपने पैरों पर खड़ा हो गया। चाकू मेरे हाथ में कसकर चिपक गया। अब मैं तरह तैयार था। पुजारियों के मंत्र उग्र स्तर पर पहुंच गए। उनका अनुष्ठान चरमोत्कर्ष पर पहुंच गया, लेकिन मैं उनका बलिदान नहीं बनूंगा। मैं सबसे करीबी आदमी पर झपटा, चाकू को हवा में घुमाया। जैसे ही मैं चैम्बर से बाहर निकलने के लिए संघर्ष करने लगा, उनमें घबराहट और भ्रम की स्थिति फैल गई। सामने वाला दरवाजा मेरी बचने एकमात्र आशा थी और मैं उस तरफ बढ़ाने की कोशिश करने लगा। मैं भूल भुलैया मार्गों से तेजी से गुजरा। मेरा दिल मेरे सीने में धड़क रहा था। उन लोगों ने मेरा पीछा किया। उनकी उग्र चीखें मेरे कानों में गूंज रही थीं, पर मैं भागता रहा। अंत में भागते हुए मेरी सांसें फूलने लगी और मैं उनके ठिकाने से दूर जंगल में पहुंच गया। मैं तब तक दौड़ता रहा जब तक मैं उस शापित जगह से दूर नहीं पहुंच गया। मैं जानता था कि मैंने जो भयावहता देखी है, बलि की भेड़ के रूप में चिन्हित किए जाने की भयावह वास्तविकता को मैं कभी नहीं भूलूंगा। लेकिन मैं शैतानी पंथ के चंगुल से बच गया था और मैंने यह सुनिश्चित करने के लिए दृढ़ संकल्प किया था कि वे मुझे फिर कभी न मिलें। जैसे ही मैं रात के अंधेरे में गायब हो गया, मैं अपने साथ अपनी कठिन परीक्षा के निशान ले गया, जो उस बुराई का एक प्रमाण था जो छाया में छिपी थी। लेकिन मैं जीवित था और मैं इसे इसी तरह बनाए रखने के लिए संघर्ष करूंगा, क्योंकि मैंने डर की गहराइयों का स्वाद चखा था और अपने जीवन को बरकरार रखते हुए मौत से बाहर आया था।